ब्राट तो यू बाई अजिलिस डाइगनोस्टिक्स मुझ। आपको छुटकारा मिलेगा। और बढ़्या करना चाहें तो शनीवार को काले चने की सबजी और रोटी या काले चने की सबजी और पूरी बाटें इससे शनी की क्रपा आपको मिलती रहेगी और शनी संबंधी समस्याओं से आप बचे रहेंगे। जिन लोगों का जन्मदिन 13 अक्टूबर को है उन्हें हम सबकी तरब से जन्मदिन की हार्दिक्षुब कामनाएं आने वाले वर्ष में आपके तमाम रुके हुए काम बड़ी आसानी से पूरे होंगे करियर में आपके परिवर्तन और सुधार के योग बन रहे हैं स्वास्त की समस्याओं पर हाला की इस साल ध्यान बनाए रखना होगा साल के अंत तक आपको संपत्ती का लाब हो सकता है क्या करेंगे पूरे साल भर भगवान भैरव की अगर उपासना करें तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज की जिग्यासा है कि क्या घर के अलामा किसी दूसरे व्यक्ती का भोजन करने से किसी तरह का नुकसान होता है देखिए अगर दूसरा व्यक्ती अशुब संसकारों वाला हो या आपके लिए शुब विचार न रखता हो तो ऐसे व्यक्ती का भोजन करने से स्वास्थ बिगर सकता है या आप मिंटली परिशान हो सकते हैं ऐसे व्यक्ती का ही भोजन करना चाहिए जो स्वभाव से सात्विक हो और जो आपके साथ अच्छा व्यवहार करता हो आपके लिए अच्छा सोचता हो आज के महाउपाय में बताते हैं उन माता-पिता के लिए उपाय जिनकी संतान को संतान नहीं हो पा रही है अगर आपके संतान को संतान नहीं हो पा रही है तो क्या करेंगे घर में नियमित रूप से चंदन के सुगंद की अगर बत्ती या धूबत्ती जलाईए सुबह और शाम भगवान कृष्ण को पीले फूल अर्पित करके प्राथना करिए और जिस कमरे में आपका बेटा या बेटी रहती हो जहां संतान रहते हों आपके उस कमरे में गाय और बच्छडे का या तो चित्र लगा दें या उनकी मूर्ती रख दें ये काम करके देखिए आपकी संतान को संतान आसानी से हो जाएगी अगर आप मुझसे जुड़ करके अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी समस्याओं को जोतिश के माध्यम से सुल्जाया जाए तो आप हमसे संपर्ट कर सकते हैं जुड़ सकते हैं एक्षो तक पर